जय हिंद दोस्तों, आ गया हूँ फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10th स्टैंडर्ड साइंस 1 के पेपर पैटर्न की और एग्ज़ाम में आने वाले इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की। दोस्तों, आपको साइंस 1 का पेपर कैसे लिखना है, क्या गलती आपको नहीं करनी है, ये सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसी वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ साइंस 1 के 6 Question paper, जिनका प्रैक्टिस करके आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। और दोस्तों, इनका pdf आपको कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करें। बात करें अगर दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की, तो ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, जहां पर आपको 5 क्वेश्चन दिया होगा और ये आपका टेक्स्ट बुक पर ही बेस्ड होगा। अब देख लेते हैं कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना है। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है only first attempt will be evaluated, मतलब जो आप पहली बार लिखोगे उसी को चेक किया जाएगा and will be given credit. Second time अगर कट करके कुछ नए आंसर लिखने की कोशिश करोगे तो आपको उसका मार्क्स नहीं दिया जाएगा। और फिफ्थ इंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हो लिखा है ओनली राइट द नंबर्स, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, पहले का आपको सिर्फ ए लिखना है, सेकंड का बी, थर्ड का सी, मतलब आपको उसके अंदर का आंसर नहीं लिखना है, सिर्फ ए बी सी आपको उनके राइट लेटर को लिखना है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन को। ये देखिए, आपको कुछ इस तरह आपका आंसर लिखना है। यहाँ पर देखिए लिखा है, उसी तरह आपको अपना आंसर लिखना है, ठीक है। बात करें अगर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 के बी की, तो यहाँ पर आपको 5 टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए होंगे और लिखा भी है कि all question will be different types, मतलब कुछ भी सेम नहीं होगा, मतलब 5 के पास, अ, ट्रू फॉल्स नहीं होंगे, पांचों आपके मैच द कॉलम नहीं होंगे। तो आपको यहाँ पर किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आइए देख लेते हैं। पहला हो सकता है आपका फाइंड ऑड वन आउट हो सकता है, सेकंड आपका कोरिलेट आ सकता है, थर्ड आपका मैच आ सकता है, फोर्थ आपका ट्रू फॉल्स आ सकता है, फिफ्थ आपका राइट द नेम्स और मॉलिक्यूलर फार्मूला। ऐसे कोई भी एक एक क्वेश्चन आपको हर एक में से पूछा जाएगा। एक ट्रू फॉल्स दे देंगे, एक आपको कोरिलेट दे देंगे, एक आपको ऑड वन आउट दे देंगे, एक आपको राइट द नेम दे देंगे। आपको पूरे पांचों क्वेश्चन एक साथ सेम नहीं मिलेगा, अलग-अलग टाइप के आपको मिलेंगे और यहाँ पर आप लोग स्कोर कर सकते हो 5 मार्क्स, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है, अ, स्टेट ट्रू और फॉल्स, यहाँ पर नेम द लेंस, यहाँ पर फाइंड ऑड वन आउट, यहाँ पर कंप्लीट द कोरिलेशन, फिर यहाँ पर आपको फिफ्थ वाले में मैच द कॉलम दे दिया है, ठीक है। इस टाइप के 5 अलग-अलग क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तो आपको अच्छे से पूरा ऑब्जेक्टिव को कवर करना है।
और आप देख सकते हो कि आपको इसका आंसर कैसे लिखना है, ठीक है। ये इस टाइप में आपको इनका आंसर लिखना है, आपको क्वेश्चन कॉपी नहीं करना है, आपको डायरेक्ट उनका आंसर लिखना है। बात करें दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर टू ए की, तो यहाँ पर आपको गिव साइंटिफिक रीज़न लिखना है एनी टू। आपको तीन क्वेश्चन दिया होगा, आपको उसमें से किसी टू को अटेम्प्ट करना है। एक क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करने का दो मार्क्स मिल जाएगा, यहाँ पर आपको फोर मार्क्स मिल जाते हैं। यहाँ पर लिखा है minimum one question from chemistry and one from physics. आइए इसका क्या मतलब होता है उसको समझ लेते हैं। दोस्तों आपको साइंस वन के अंदर टेन लेसन है, ठीक है, और उनको दो अलग-अलग कैटेगरी में बाइफरकेट किया गया है। फर्स्ट है आपका फिजिक्स कैटेगरी जिसके अंदर फाइव लेसन है आपके, और सेकंड है आपका केमिस्ट्री जिसके अंदर फाइव लेसन है। तो आपके टेन चैप्टर्स को ऐसे फाइव फिजिक्स के उसमें और फाइव केमिस्ट्री के उसमें बाइफरकेट किया गया है। आप लोग उन चैप्टर्स के नाम देख सकते हो, ठीक है। तो हो सकता है कि दो गिव रीजन यहाँ से आ जाए और एक केमिस्ट्री का आ जाए, या फिर दो केमिस्ट्री का आ जाए तो फिर एक फिजिक्स से आएगा, ठीक है। तीन गिव रीजन आपको दिया होगा, उसमें से आपको दो अटेम्प्ट करना है। सकते हो आपका फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन आपका फिजिक्स से लिया गया है और ये थर्ड वाला मेटलर्जी चैप्टर आपका केमिस्ट्री से लिया गया है, ठीक है। तो ऐसे तीन क्वेश्चन आपको गिव साइंटिफिक रीजन में दिए होंगे, आपको उनमें से किसी भी दो को अटेम्प्ट करना है। और ये रहे दोस्तों उनके आंसर, ठीक है, ऐसा आपको आंसर उसका लिखना है। ये रहा थर्ड वाले का आंसर। बात करें दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर टू बी की, तो यहाँ पर आपको फाइव क्वेश्चन दिए होंगे जिसमें से आपको एनी थ्री को अटेम्प्ट करना है। एक क्वेश्चन पे एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे, तो टू थ्री से आपको यहाँ पर टोटल सिक्स मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। आइए अब देख लेते हैं यहाँ पर किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा है minimum two question from chemistry and two from physics, मतलब दो दो तो इनके फिक्स है। अब जो फिफ्थ वाला क्वेश्चन होगा हो सकता है वो केमिस्ट्री से आ जाए या फिर हो सकता है वो आपका फिजिक्स से आ जाए, ठीक है। तो किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर है वो आप लोग देख सकते हो। Types of question will be ask, मतलब फॉर एग्जांपल आपको न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, आपको लॉ लिखने के लिए डिफाइन करना या फिर प्रिंसिपल के बारे में पूछा जा सकता है, शॉर्ट नोट आ सकते हैं, केमिकल रिएक्शन लिखने के लिए पूछा जा सकता है, आपको एक फ्लो चार्ट दिया सकता है उसको आपको कंप्लीट करना होगा, गिव डिफरेंस बिटवीन आ सकता है आपको, प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक, यूजेस, एडवांटेज और इफेक्ट, इस टाइप के क्वेश्चन आपके बनेंगे। या फिर आपका लिख देगा गिव टू एग्जाम्पल ऑफ, तो उस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो आपको इसको प्रिपेयर होके जाना है। आइए देख लेते हैं इसमें किस टाइप के क्वेश्चन बने हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका जो न्यूमेरिकल टाइप में है, सिक्स लेसन से रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट से, ठीक है। सेकंड आपको लिखा है explain the terms combination reaction with example, ठीक है, ये एग्जाम्पल पूछा है आपसे।
थर्ड वाला आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है write a short note on magnetic separation method, ठीक है, ये शॉर्ट नोट का क्वेश्चन आ गया है। फोर्थ वाला अगर आप लोग देखते हैं तो यहाँ पर लिखा है state the rules used for drawing the ray diagram for the formation of an image by a concave lens, ठीक है, यहाँ पर उसके क्या रूल होते हैं वो आपको लिखना है। फिफ्थ वाले में आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा है draw a neat label diagram to show dispersion of sunlight white light by a glass prism, ठीक है, इस टाइप के पांच अलग अलग क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, आपको उनमें से किसी भी तीन को अटेम्प्ट करना है। आइए दोस्तों अब इसका आंसर देख लेते हैं। तो ये रहा फर्स्ट वाले न्यूमेरिकल का आंसर, ये रहा सेकंड वाले का आंसर, ये देख सकते हो आप लोग थर्ड वाले का आंसर, ये थर्ड वाले का आंसर, ये फोर्थ का, और ये रहा दोस्तों आपका फिफ्थ का आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन एंड टू आपका ट्वेंटी मार्क्स का हो जाता है, ठीक है। बात करें अगर क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर की तो ये आपका ट्वेंटी मार्क्स के लिए हो जाता है। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, इसमें आपसे क्या पूछा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टोटल एट क्वेश्चन दिया जाता है, जिसमें से आपको फाइव अटेम्प्ट करने होते हैं और फाइव थ्री आपको मिल जाता है फिफ्टीन मार्क्स, ठीक है। टोटल एट क्वेश्चन दिए होंगे और आपको अटेम्प्ट कितना करना है, फाइव क्वेश्चन, और ईच क्वेश्चन कैरी थ्री मार्क्स। आइए अब इसमें किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं उनको देख लेते हैं। आप लोग क्लियरली देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर लिखा है four question from chemistry and four from physics, ठीक है। चार आपको केमिस्ट्री से पूछे जाएंगे और चार क्वेश्चन आपको फिजिक्स से पूछे जाएंगे। आइए किस टाइप के क्वेश्चन इसमें होते हैं उनको भी देख लेते हैं। तो फर्स्ट आपका आ सकता है give explanation using the given statement. Second आपका होता है suggest remedies and measures. Third आपका होता है explanation of a diagram. Fourth आपको आ सकता है कंप्लीट द टेबल या फिर चार्ट। फिफ्थ में आपसे पूछा जा सकता है explain with the help of example. Sixth में आपको आ सकता है सॉल्व न्यूमेरिकल प्रॉब्लम। सेवेंथ में आपको पूछा है कंप्लीट द डायग्राम। एट्थ में आपसे पूछा गया answer question based on figure. Ninth आप लोग देख सकते हो राइट आंसर विथ एक्सप्लेनेशन। टेंथ है आपका write the law theories and explain. और इलेवेंथ है आपका कंप्लीट द पैराग्राफ, ठीक है। Any other type of question में भी आज तो यहाँ पर इलेवन ट्वेल्व टाइप्स के आपके क्वेश्चन हैं, उनमें से कोई भी आपको आठ क्वेश्चन दिया होगा, आपको अटेम्प्ट कितना करना है उनमें से किसी भी फाइव को, ठीक है। आइए अब इसके क्वेश्चन को देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन इसमें बनते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो फर्स्ट क्वेश्चन आपका बना है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, ठीक है। यहाँ पर लिखा है आपको I R N S S और आपको यहाँ पर इनका सबका आंसर लिखना है। सेकंड जो आपका क्वेश्चन बनता है दोस्तों वो पूछा है आपसे what is mean by homologous series, write the names of first four homologous series of alkanes. ये आपको एट्थ चैप्टर मेटलर्जी से दिया गया है, ठीक है।
बात करें अगर थर्ड क्वेश्चन की, तो यहाँ पर लिखा है study the following procedure and answer the question below. आपको चार सेंटेंस, चार स्टेटमेंट दिए हैं और उसके नीचे आपको तीन क्वेश्चन पूछा गया है जिसके आपको आंसर लिखने हैं, ठीक है। बात करें अगर दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन की, तो यहाँ पर आपको लिखा है draw neat label diagram hypermetropia far sightedness and how it is corrected. तो फार साइटेडनेस, नियर साइटेडनेस को अच्छे से करके जाना, ये इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। फिफ्थ वाला, अ, जो आपका क्वेश्चन है a body thrown vertically upward, ठीक है, ये आपका फर्स्ट लेसन, अ, फ्री फॉल वाला क्वेश्चन है, ठीक है, आप लोग इसको अच्छे से कर लेना। बात करें दोस्तों अगर सिक्स्थ क्वेश्चन की, तो यहाँ पर आपको लिखा है describe the merit of Mendeleev periodic table, इसको भी अच्छे से कर लेना। सेवेंथ क्वेश्चन की बात करें तो in the extraction of aluminium, ये भी क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, आप लोग इसका आंसर भी देख सकते हो। एट्थ क्वेश्चन भी आपको complete the following table type में दिया है, ठीक है, ये आपका कार्बन लेसन से आया है, आप लोग इसको अच्छे से देख सकते हो। आइए दोस्तों अब मैं इसका आंसर दिखा देता हूँ आपको आंसर कैसा लिखना है। तो ये रहा आपका फर्स्ट वाले का आंसर, ये आप लोग देख सकते हो सेकंड वाले का आंसर, ये आप लोग थर्ड वाले का आंसर देख सकते हो। ये रहा दोस्तों आपका फोर्थ वाले का आंसर डायग्राम और ये उसका एक्सप्लेनेशन, ठीक है। बात करें अगर फिफ्थ वाले का, तो ये आप लोग न्यूमेरिकल का आंसर देख सकते हो और ये रहा आपका सिक्स्थ वाले का आंसर। अब देख लीजिए दोस्तों, ये रहा आपका सेवेंथ वाले का आंसर और ये रहा आपका एट्थ वाले का आंसर, ठीक है। और बात करें दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर फोर की, तो यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन दिया होगा जिसमें से किसी एक को अटेम्प्ट करना है और एक को अटेम्प्ट करने के आपको फाइव मार्क्स मिल जाएंगे। आइए अब देख लेते हैं इसमें किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एक क्वेश्चन केमिस्ट्री का होगा और एक क्वेश्चन फिजिक्स का होगा, ठीक है। अब डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट आपका लिखा है draw a figure and give explanation. यहाँ पर आपको ड्रॉ को बनाकर उसका एक्सप्लेनेशन लिखना पड़ेगा, जैसे वो ई सी डी सी मोटर में होता है ना, वो वाला। सेकंड आपका है give an incorrect diagram, correct the given incorrect diagram, मतलब वो हाइपरमेट्रोपिया, नियर साइटेड, उसका आपका डायग्राम रॉन्ग करके दे देंगे, उसको आपको राइट करके लिखना होगा। फिर यहाँ पर है क्लासीफाई विद डिटेल एक्सप्लेनेशन, ठीक है, आपको एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा। डी वाला है आपका read the given paragraph and answer the question. मैं तो बोलता हूँ अगर ये वाला आ गया तो सभी बच्चों का फाइव आउट ऑफ फाइव पक्का हो जाएगा। बात करें अगर दोस्तों फिफ्थ वाले क्वेश्चन की, तो यहाँ पर लिखा है complete the given incomplete table chart and given explanation, ठीक है, चार्ट आपको पूरा भरना है। फिर, अ, सिक्स्थ वाले की बात करें तो यहाँ पर लिखा है answer the question in detail, detail question आ जाएंगे। और जो आपका सिक्स्थ नंबर है लास्ट वाला वहाँ पर लिखा है make a concept diagram based on any component और टेक्नोलॉजी, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। आइए देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो फर्स्ट आपका क्वेश्चन बना है with a neat label diagram explain the construction and working of an electric generator. AC का आंसर आपको आया तो अच्छे से आपको इसका आंसर लर्न करके जाना है। बात करें अगर सेकेंड क्वेश्चन की तो यहाँ पर लिखा है give any five functional group containing oxygen as the hetero atom in it, ठीक है। और उसके बाद लिखा है write the name and structural formula of one example each. तो आप लोग यहाँ पर दोस्तों इसका आंसर देख सकते हो। ये रहा आपका एसी का आंसर, एसी इलेक्ट्रिक जनरेटर का आंसर, ठीक है। आपको यहाँ पर अच्छे से उसका डायग्राम भी बनाना है, उसके बाद आपको इसका वर्किंग भी लिखना है, ठीक है। आइए ये रहा इसका फुल आंसर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डायग्राम बनाने का टू मार्क्स, कंस्ट्रक्शन लिखने का आपको वन मार्क्स मिलेगा और वर्किंग का आपको टू मार्क्स मिलेगा। तो आप लोग फाइव मार्क्स इजीली स्कोर कर सकते हो। बात करें अगर ऑक्सीजन वाले क्वेश्चन की तो ये आपका दोस्तों, अ, eighth lesson carbon and its compound से आया है, ठीक है। यहाँ पर आपको उनका नेम लिखना है, फिर स्ट्रक्चरल फार्मूला लिखना है, फिर एग्जाम्पल लिखना है और फिर उसका जो न्यू प्रोडक्ट आपका बन रहा है उसका नेम लिखना है आपको, ठीक है। बात कर लेते हैं दोस्तों ओमिटेड पोर्शन की। तो आप लोग देख सकते हो साइंस वन में ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये सब ओमिटेड है, ठीक है। आपको ये सब नहीं करना है, आपको डीसी जनरेटर भी नहीं करना है, सिर्फ एसी जनरेटर पे फोकस करना है। आप लोग देख सकते हो ये रहा दोस्तों पेपर पैटर्न। देखिए इस तरह का आपको पेपर पैटर्न आएगा, ठीक है। ये रहा आपका पेपर पैटर्न। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं दोस्तों साइंस वन के सिक्स Question paper की। तो मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर साइंस वन का सिक्स Question paper दे दिया है। आप लोग इसको अच्छे से, ठीक है, डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो सबसे पहले मेरे telegram channel पे जाओ और उसे ज्वाइन करो, ठीक है, जिसका नाम है VJ TUTORIAL। VJ TUTORIAL इस चैनल पे जाकर आप लोग इसको क्या करोगे, ज्वाइन करोगे, ठीक है। जहां से मैंने उसका पूरा पीडीएफ का लिंक डाल के रखा है, आप लोग इजीली क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो पूरे Question paper को। कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर मेरे पास telegram नहीं है, तो दोस्तों आप लोग उसको, अ, प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ये सेम टू सेम व्हाट्सअप के जैसा ही होता है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है। आप लोग वहाँ से telegram डाउनलोड कर लो और मेरे चैनल VJ TUTORIAL को क्या कर देना, बस ज्वाइन कर लेना, ठीक है। आपको ये पीडीएफ वहाँ से मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।